नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है anuj gs academy channel पर। देखिए दोस्तों, आपकी काउंसलिंग से संबंधित आपका कुछ update दिया यूनिवर्सिटी ने, वो देखने वाले बहुत सावधानी से आपको काउंसलिंग करवानी और जो आपकी काउंसलिंग शुरू होने वाली है आपकी ये 30 सितंबर से यानी कि आपका कल से शुरू होगी। इसमें कुछ चीज़ों पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना, यूनिवर्सिटी ने भी आपका जो है गाइडलाइंस दे दी गई है इसके रिगार्डिंग। तो चलिएगा यहाँ पे हम देखने वाले आपका ई डब्ल्यू एस की आपकी जो 10% सीट होती है आपकी गवर्नमेंट कॉलेज में, उसको लेके update है। और साथ ही साथ देखिएगा ये जो आपके पूरे यूपी के अंदर 10,000 फ्री सीटें जिनकी अच्छी रैंक है, मान लीजिएगा 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, और गर्ल्स कैटेगरी में जैसे कुछ डिस्ट्रिक्ट में देखिएगा 35,000, 36,000 तक भी उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है। तो ध्यान से आपको कॉलेज चॉइस करना है। और यहाँ पे देखिएगा कुछ कॉलेजों की जो फीस है ना दोनों साल की 55 से 60 हज़ार रुपये भी लग रही है। तो आप देखिएगा इस चीज़ को भी पहले ही आप एडमिशन से देख लीजिएगा। और ये जो आपकी फ़ीस है ना ये आपकी प्राइवेट कॉलेज को लेके है इसमें। चलिए पहले देख लेते हैं आज का update क्या है। कॉलेज को जो है आपका सीट आवंटित न होने पर लौटाना होगा शुल्क। देखिएगा जब ये काउंसलिंग करवाते तो इसमें जो फीस लगती है आपकी छप्पन सौ पचास के आसपास लगने वाली इस बार यहाँ पे जो है, हाँ 5650 के आसपास लगेगी ये फीस आपकी। इसमें देखिएगा आपकी जो पाँच हज़ार रुपये ये आपकी फीस है, ये आपका जो है कॉलेज का एक तरीके से शुल्क माना जाता है। और जो 650 रुपये होगा इसमें, ये होगा आपका काउंसलिंग का शुल्क आपका, ठीक है। अगर मान लीजिए कॉलेज आपको नहीं मिलता है तो ये आपका जो है इसमें ये वापस हो जाएगा पाँच हज़ार रुपये, और ये आपका जो है वो रहता है काउंसलिंग फीस आपकी, ठीक है। देखिए पहले क्या होता था, जैसे मान लो कॉलेज आवंटित नहीं करवाया गया, मान लो जो आपने चॉइस किया है, तो ये जो फीस थी आपकी ये आती थी 5 से 6 महीने के बाद। लेकिन अब क्या दिया, अब यूनिवर्सिटी ने दिया कि बहुत जल्दी इनको जो है लौटाना होगा जब तक इनकी अगली काउंसलिंग आएगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पहले जो है इस चीज़ को लेके परेशान होते थे और इनका क्या होता था, काउंसलिंग जो फीस है बहुत सारे बच्चों का फंस भी जाता था। तो यहाँ पे ये दिया है आपका इसमें यूनिवर्सिटी ने, देख लीजिएगा इसमें थोड़ा। रुहेलखंड विश्वविद्यालय ने b.ed काउंसलिंग को लेकर गाइडलाइंस जो है जारी कर दी गई है। जिन विद्यार्थियों को पहली काउंसलिंग में सीट आवंटित न हो पाती, नहीं हो पाती है, उन्हें कॉलेज को पूल काउंसलिंग तक अग्रिम शुल्क आपका पाँच हज़ार रुपये लौटाना होगा। यानी कि अब इसके लिए क्या करना होगा, अपना जो बैंक अकाउंट है वो अपना ही देना या अपने मम्मी या पापा का दे सकते हैं, ठीक है। डिटेल अच्छे से डालेगा, अगर कोई भी एक भी मिस्टेक होगी तो आपका पैसा ये वापस नहीं आएगा, फिर आपका बहुत जो है टाइम लगेगा इसमें जब update होगा उसमें। तो यहाँ पे दिया आपका कि आपका जो है विद्यार्थी को अभिलेख अपलोड करते समय बैंक खाता संख्या और नाम पासबुक के पहले का आपका जो पेज वगैरह जो होगा इसमें, जैसे I F S C वगैरह ये सब आपकी ब्रांच कहाँ पे, ये आपको बताना होगा इसमें।
ये आपको जो है अपलोड करनी होगी। और इसमें देखिएगा 2450, देखिएगा कितने कॉलेज आपके कुल 2450 है। और इसमें जो सीट है ना 2,40,000 है इस बार, और इसमें से 10,000 है आपकी फ्री सीट। जिनके भी अच्छे नंबर है तो आ, सावधानी से कॉलेज चॉइस करिएगा। मान लो आपकी रैंक 5000 10,000 है तो आप एक या दो कॉलेज चॉइस मत करिए, ठीक है। आप कम से कम 10 या 12 कॉलेज जरूर चॉइस करिएगा। और हो सके तो जिनकी रैंक 1000 है ना, 1000 है, 2000 है, 3000 है, वे भी क्या करिएगा कम से कम 3 से 4 कॉलेज या 5-6 कॉलेज चॉइस करिए इसमें। इसके अलावा यहाँ पे जो है इसमें अपडेट दिया है कि आपका यहाँ पे मूल अंक तालिका ही आपको अपलोड करनी होगी काउंसलिंग के समय। मान लो कि जो आपको मार्कशीट मिली है वो अपलोड करनी होगी। अगर अभी तक आपके हाथ में मार्कशीट अभी तक नहीं आई है तो आप क्या करिएगा, जो ऑनलाइन जो रिजल्ट निकला होगा उसको देखिएगा कॉलेज से अटैच करवा के वो अपलोड करना होगा। इसके अलावा एक अपडेट और है, जो संस्कृत बीएड विश्वविद्यालय है उसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो देखिएगा यहाँ पे दिया है कि अभ्यर्थी के पास स्नातक में के तीनों वर्षों में संस्कृत विषय रहा हो तो आपको यस या नो में करना होगा इसमें। इसके अलावा दिया कि आपका काउंसलिंग में अगर कोई भी मिस्टेक हो जाती है उसके लिए जो है हेल्पलाइन जो है की सुविधा भी इसमें दी जाएगी। देखिएगा b.ed काउंसलिंग के लिए कॉलेजों और विद्यार्थियों के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए यूनिवर्सिटी ने, और विद्यार्थी अभिलेख अपलोड करते समय सावधानी बरते। काउंसलिंग से संबंधित दिक्कतों को दूर करने के लिए बृहस्पतिवार को जो है कंट्रोल रूम स्थापित होगा। तो ये आपकी जो है हेल्प भी की जाए, लेकिन ध्यान रखिएगा, देखिएगा 30 से शुरू है तो पहले दिन मत करिए आप, ठीक है, दूसरे तीसरे चौथे दिन भी आप करोगे कोई दिक्कत नहीं। सभी का जब आपका पहले राउंड की जो ये काउंसलिंग है, सभी का जब काउंसलिंग आपका मान लीजिएगा सभी का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, कॉलेज चॉइस हो जाएगा, उसके बाद एक मेरिट आपकी लगाई जाएगी एक दिन आपकी, उसके बाद आपके नंबर के अकॉर्डिंग आपको जो है गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज आपका जो है प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसमें थोड़ा इसमें मोटा मोटा देख लीजिएगा, जिनकी रैंक 1 से लेकर 75,000 है उनकी जो काउंसलिंग ये है आपकी 30 सितंबर से 8 अक्टूबर तक होगी, और 9 को जो है आपको कॉलेज जो है मेरिट लग जाएगा, प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अगर आपको मान लीजिएगा इसमें गवर्नमेंट नहीं मिला और आपने प्राइवेट चॉइस नहीं किया था तो आप इसमें भाग नहीं लेंगे, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं। इसके बाद आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं पूल काउंसलिंग में। तो अगर देखिएगा गवर्नमेंट के साथ साथ एक दो प्राइवेट कॉलेज भी चॉइस कर देगा, ठीक है, जिनकी रैंक 2 लाख तक है उनका 9 से 13 अक्टूबर तक, जिनकी 3.5 लाख रैंक है 2 लाख एक से लेके उनका 15 से 19 अक्टूबर, ठीक है। इसके बाद आपका 3.5 लाख से ऊपर जिनकी रैंक है उनका होगा 21 से लेके 26 अक्टूबर तक इसमें। और यहाँ पे ये देख लीजिएगा, इसमें आपकी 4 फेज में काउंसलिंग होगी आपकी। देखिएगा आपका जैसे 30 से शुरू है ना, मान लो 30 को नहीं आप रजिस्ट्रेशन करते, 1 को कर सकते, 2 को कर सकते हैं, 3 को कर सकते, 4 को कर सकते, तो ये आपके लिए जो है इसमें 5-6 दिन का इसमें जो है समय दिया गया है। उसके बाद जब सभी का हो जाएगा तो उसमें एक मेरिट आपकी बनाई जाएगी, ठीक है।
ये आपको मालूम हो गया कि किस डेट में आपकी काउंसलिंग होने वाली है। इसके अलावा देखिएगा जो 10% सीट होती है आपकी, ये होती है आपकी गवर्नमेंट कॉलेज में। ये ई डब्ल्यू एस जिनके पास भी है या लगाया होगा आपने तो वो आप लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा देखिएगा जैसे आप काउंसलिंग करोगे तो इसमें पूरा जैसे ऑनलाइन कर दोगे, इसके बाद आएगा आपका चॉइस फिलिंग। जैसे अभी आप जो है ती-, तीस एक से करने वाले हो तो यहाँ पे कॉलेज चॉइस में जो आपको लेने अपने पास के डिस्ट्रिक्ट में जो गवर्नमेंट कॉलेज है पहले वो उसके आसपास के गवर्नमेंट कॉलेज, उसके बाद कोई प्राइवेट कॉलेज चॉइस कर देना। देखिए जैसे आपके मैंने छः कॉलेज चॉइस किए थे, आप इसमें दस बारह पंद्रह कितने भी आप फिल कर सकते हैं गवर्नमेंट कॉलेज। उसके बाद आपका यहाँ पे ये जो है ना, देखिए इसमें सीट अलॉटमेंट रिजल्ट, यानी कि आपका जैसे काउंसलिंग आपका जो है रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद सीट अलाउट होगा, यहाँ पे आपको कॉलेज मिल जाएगा। अगर आप कंफर्म करते हैं फीस जमा करके तो आपको ये मिल जाएगा, अगर आप यहाँ पे फीस जमा नहीं करते तो ये आपको नहीं मिलेगा। इसके बाद जैसे अगर आपने फीस जमा कर दी, उसके बाद आप-, आपको जो है कॉलेज कंफर्मेशन लेटर मिल जाएगा कि आपको फाइनली ये कॉलेज आपको दे देगा। इसमें जिनको मिलेगा गवर्नमेंट उनकी तो देखिए 2000, 3000 या 4000 या 5 या 10,000 तक फीस हो सकती है। अगर आपको मिलेगा प्राइवेट कॉलेज तो आपको जो है कुछ कॉलेज में देखिएगा 51,250 के आसपास जो है काउंसलिंग फीस लगती है। लेकिन बहुत सारे ऐसे कॉलेज है कुछ डिस्ट्रिक्ट में जिन।